सातवीं से दसवीं jpsc दो सौ बावन सीट की जो वैकेंसी आई थी उसको तो जेपीएससी ने रिकॉर्ड समय के अंदर कंप्लीट कर दिया है, लेकिन इस क्रम में उन्होंने अपने ही पारदर्शिता के नियमों का उल्लंघन किया है। अंक जारी किए बिना ही नियुक्ति की अनुशंसा सरकार ने कर दी है और अब ज्वाइनिंग लेटर भी मिल जाएगा, लेकिन अभी तक मार्क्स अपडेट नहीं किया गया है कि जो कैंडिडेट पास हुए हैं उनका कितना मार्क्स है, जो फेल हुए हैं उनका कितना मार्क्स है। आठ को बांटा जाएगा नियुक्ति पत्र, आने के आठ जुलाई को नियुक्ति पत्र बांट दिया जाएगा। अब तक रिजल्ट के बाद सभी उम्मीदवारों के नंबर वेबसाइट पर किए जाते रहे हैं अपलोड। आने के रिजल्ट के बाद अब तक होता था कि सभी कैंडिडेट पास फेल सभी के मार्क्स अपलोड किए जाते थे, लेकिन इस बार अपलोड नहीं किया गया है। पारदर्शिता के लिए आयोग के क्या नियम है? पहला है कि परीक्षा के बाद नियुक्ति के लिए अनुशंसित उम्मीदवारों की कोटिवार सूची आयोग की वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी। दूसरा, नियुक्ति के लिए विभिन्न विभागों को भेजे जाने और अनुशंसा की स्कैन फोटोकॉपी वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी। तीसरा, अनुशंसित उम्मीदवारों का अंतिम कट ऑफ मार्क्स कोटिवार आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध कराया जाएगा। चौथा, परीक्षा में सफल और असफल उम्मीदवारों को मार्क्स वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा। इसे सिर्फ संबंधित उम्मीदवार डाउनलोड कर सकेंगे। मार्क्स आदि से संबंधित सूचना आयोग की वेबसाइट पर साठ दिनों तक उपलब्ध रहेगी। जेपीएससी ने परीक्षा में पारदर्शिता के अपने ही नियमों का उल्लंघन कर सरकार के पास दो सौ बावन सफल उम्मीदवारों की नियुक्ति की अनुशंसा भेज दी। हालांकि आयोग ने कट ऑफ मार्क्स और सफल उम्मीदवारों को मिले नंबरों को सार्वजनिक नहीं किया है। आयोग ने नियुक्ति के लिए सरकार को भेजे गए अनुशंसा पत्र में भी इसका उल्लेख नहीं किया है। आयोग के इतिहास में बिना अंक जारी किए ही नियुक्ति की अनुशंसा करने की यह पहली घटना है, जिसने कई तरह की आशंकाओं को जन्म दिया है। सरकार ने भी आयोग की अनुशंसा के बाद प्रमाण पत्रों की जांच कर ली और नियुक्ति पत्र देने के लिए आठ जुलाई की तिथि निर्धारित कर दी है। इसके लिए आर्यभट्ट सभागार में समारोह आयोजित होगा। यानी कि सब कुछ गोलमाल है और क्यों नहीं किया जा रहा है, ये जांच का विषय है और इसके लिए कैंडिडेट्स आंदोलन कर रहे हैं क्योंकि उनको अपना हक चाहिए, अपना मार्क्स पता होना चाहिए। आखिर जो पास कितने नंबर से हम चुके हैं हमको तो पता होना चाहिए, क्योंकि जो कैंडिडेट असफल हुए हैं उनको अगली बार के लिए ये पता होना चाहिए कि उनको पिछली बार कितने मार्क्स से सिलेक्शन नहीं हुआ था।